Hello students, you are most welcome at our channel PGRMS. आई हम study करने जा रही हैं Class 7, Mass, Exercise 2.5 Question 1, Which is greater? Students, यहाँ आपको कुछ decimal में numbers दिये गई हैं आपने compare करके बताना है कि इन में से कौन सा number greater है Solve करते हैं यह part 1 है 0.5 and 0.05 Students, देखो आपने यह बात माइन कानी है कि after decimal इनके digit equal होने चाहिए यह 0.5 है और यह 0.05 है यहाँ पर 2 डिजिट है और यहाँ पर 1 डिजिट है इनके equal डिजिट होने चाहिए हम इनके digit equal करने के लिए देखो यहाँ पर एक 0 यूज कर लेंगे decimal के बाद 0 यूज करने से उसकी value पर कोई भी changes नहीं आता देखो अब यह भी 2 डिजिट हैं और यह भी 2 डिजिट हैं अब आगे देखें देखो यह तो 50 है और यह 0.5 है तो कौँज अग्रेट हुआ 50 बाला ना इसलिए यहाँ सिम्मल लगा देए ग्रेटर का पर सेकेंड देखो यह 0.7 है और यह 0.5 है तो 7 is greater than 5 यह सिम्मल लगा देए नेक्स यह 7 है और यह 0.7 है स्टुडेंट्स देखो यह नम्मर तो non-decimal है और यह decimal है कभी ऐसा होता है तो non-decimal के after decimal और 0 यूज कर लेते हैं हमने यहाँ पर 1 decimal लगाया और यह 0 लगाया अब देखो यह 7.0 है और यह 0.7 है अब compare करते हैं देखो यहाँ पर 7 है और यहाँ पर 0 है तो कौन सा ग्रेट हुआ यह 7 वाला ना यह decimal लगा दे ग्रेटर का अब part 4 देखो यहाँ decimal के बाद digit equal है बहुत अच्छा है अब compare करते हैं देखो यह भी 1 और यह भी 1 और यह 3 है और यह 4 है कौन सा ग्रेट हुआ 4 का ना यह decimal लगा दे next देखो इनकी compare करते हैं यह भी 2 और यह भी 2 बोथ हाँ equal इसके बाद में next है यह 0 है और यह 3 है कौन सा ग्रेट हुआ 3 ना सिम्मल यूज करें next देखो यह 0.8 है और यह 0.88 है तो इधर 1 डिजिट है और इधर 2 डिजिट है डिजिट इक्वल करने के लिए हम यह 0 यूज कर लेंगे अब compare करते हैं देखो यह भी 0 यह भी 0 यह भी 8 और यह भी 8 इधर 0 है और इधर 8 है कौन सा ग्रेट हुआ यह 88 वाला ना इधर ग्रेटर का सिम्मल लगा दें Question 2 एक्स पैस एज रुपीज यूजिंग डेसिमल्स Students यहां आप से बोला जा रहा है कि इन पैसे को आप रुपीज में convert करें देखो यह first वाला है 7 पैसे Students आप अच्छे से जानते हैं 1 रुपीज is equal 100 पैसे होते हैं बट हमको यहां पैसे दिये हैं तो हमको इसे change करना पड़ेगा तो यह हो जाएगा 1 पैसे is equal 1 by 100 रुपीज हमारे पास यह 7 पैसे हैं तो यह 7 by 100 हो गया Students आप एक बात और द्यां रखें कि डेनोमिनेटर में जितने number of zeros होते हैं decimal उतने ही digit के बाद यूज किया जाता है इस तरह से यह हो जाएगा 0.07 रुपीज देखो यहां पर यह 2 0 है तो हमारा decimal after 2 digit यूज हुआ है second है 7 रुपीज 7 पैसा देखो यह 7 रुपीज है यह 7 पैसा है इस पैसे को रुपीज में convert करेंगे तो यह 7 by 100 होगा इस तरह से यह हो गया 7 plus 7 by 100 देखो 7 by 100 को हमने 0,7 यूज किया है और इधर 7 है ही है तो यह हो गया 7.07 रुपीज next यह है 77 रुपीज 77 पैसा देखो यह तो 77 रुपीज है यह पैसे है तो यह 77 by 100 हो जाएगा इस तरह से यह हुआ 77 plus 77 by 100 देखो यहाँ पर 2 zeros है और 2 digits के बाद ही decimal लगना है means इस 7 से पहले decimal होगा इस तरह से यह हो गया 77.77 रुपीज next यह है 50 पैसे तो यह हो जाएगा 50 by 100 रुपीज देखो आपने 2 digits के बाद decimal लगना है तो यहाँ पर 5 से पहले decimal होगा इस तरह से हो गया 0.50 रुपीज next है 235 पैसे तो यह हो जाएगा 235 by 100 देखो यहाँ पर यह 2 zeros है न 2 digits के बाद decimal यह होगा यहाँ पर 3 के बाद में means 2 और 3 के बीच में तो यह हो गया 2.35 रुपीज question 3 यह है express 5 cm in meter and kilometer second है express 35 mm in centimeter and kilometer students आप यह समसॉल्ट करने से पहले एक basic चीज लर्ण करें देखो यह kilo hecto deca base deci centi और milli यहाँ आपको यह length miss meter दिया गया है तो आप इन सब के साथ meter नोट कर लें यह किलो मीटर hecto meter deca meter यह base के place पर bm नहीं only m होगा यह meter यह decimeter हो गया और यह centimeter हो गया यहाँ आपके पास में यह 5 cm है आपने इसे meter में convert करना है आप एक चीज और mind करें कि देखो जब आप left to right move करेंगे तो 1 के सामने यहाँ पर जितने भी gaps है उतनी 0 यूज करेंगे और यदि आप right to left move करेंगे तो 1 by 1 note कर लो और जितने gaps होंगे उतनी 0 denominator में यूज करेंगे देखो यहाँ पर आपका centimeter है आपने meter की side में move करना है means आप right to left move करेंगे तो देखो यह 1 by 1 और यहाँ पर gaps है 1 and 1, 2 यहाँ 2 0 यूज कर लिए इस तरह से यह हो गया 1 by 100 meter means 1 centimeter is equal 1 by 100 meter आपके पास में यह 5 centimeter है तो यह हो जाएगा is equal 5 by 100 meter देखो यह denominator में 2 0 है तो आपने division नहीं करना only after two digits decimal use करना है इस तरह से यह हो गया 0.05 meter अब आपने इसको kilometer में convert करना है देखो यह centimeter है आप kilometer की side में जाएंगे तो आप 1 by 1 note कर लें इसके बाद gap count करें देखो यह gaps हैं 1, 2, 3, 4, 5 तो यह हो गया 1 by 1 और यह आप 5 0 यूज़ करेंगे 5 0 means हो गया यह 1 lakh तो यह हो गया 1 centimeter is equal 1 by 1 lakh kilometer आपके पास में यहाँ पर 5 centimeter है तो इस इकोल हो जाएगा 5 by 1 lakh kilometer Students, देखो यहाँ पर यह 5 0 है तो after 5 digit decimal यूज़ करेंगे तो यह हो जाएगा 0.000005 kilometer अब आप digit count करें देखो 1, 2, 3, 4, 5 digits है 5 digits के बाद decimal है इसका second part है x-past 35 millimeter into centimeter meter and kilometer Students, इसमें आपको 35 millimeter को centimeter, meter और kilometer में यूज़ करना है इस scale के लिए हम उसी table को यूज़ करते हैं देखो यह millimeter है और यह centimeter है यहां आप right to left जा रहे हैं और only one gap है तो यह हो जाएगा 1 by 10 means 1 millimeter is equal 1 by 10 centimeter आपके पास यहां 35 millimeter है तो यह हो जाएगा 35 millimeter is equal 35 by 10 centimeter देखो यहां पर यह one zero है तो आप after one day decimal यूज़ करेंगे इस तरह से यह हो गया 3.5 centimeter अब आपने इस 35 millimeter को meter में convert करना है same table हम वही use करते हैं देखो यह millimeter है आपने meter की side में जाना है miss आपने meter में convert करना है miss आप right to left move करेंगे और यहां पर gaps है 1, 2, 3 miss हो गया 1 centimeter is equal 1 by 1000 meter आपके पास यहां पर 35 millimeter है तो यह हो जाएगा 35 millimeter is equal 35 by 1000 meter अब देखो यहां पर यह 3 zeros हैं तो आप after 3 digit decimal यूज़ करेंगे इस तरह से यह हो गया 0.035 meter students अब आपने इसे kilometer में convert करना है देखो यह millimeter है और आपने यहां तक kilometer तक move करना है तो आप इनके gaps count करें देखो यहां पर यह gaps हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 digit हैं तो यह 1 by 1 उसके आगे 6 zeros यूज़ करेंगे 6 zeros means हो गया यह 10 lakh तो यह हो गया 1 millimeter is equal 1 by 10 lakh kilometer आपके पास 35 millimeter है तो यह हो जाएगा 35 millimeter is equal 35 by 10 lakh kilometer अब आप after 6 digit decimal यूज़ करें तो यह हो गया 0.00000035 kilometer question 4 x pass in kilogram students यहां आपको कुछ gram unit दी गई है आपने इनको kilogram में यूज़ करना है हम इसी table को यूज़ करें देखो यह है kilo hectodeka base deci centi milli अब आप इनके साथ gram note कर ले तो देखो यह हो यह हो यह kilogram hectogram, deca gram, gram deci gram, centigram and milligram देखो आपके पास में यह gram unit है आपने kilogram में convert करना है means right to left move करना है और यहां gaps है 1, 2, 3 इस तैसी हो गया 1 gram is equal 1 by 1000 kg part 1 है आपका 200 gram तो यह हो जाएगा 200 gram is equal 200 by 1000 kg अब आप after three decimal use करेंगे तो यह हो जाएगा 0.200 kg per second है 3,470 gram इसे convert करेंगे तो यह हो जाएगा 3,470 gram is equal 3,470 by 1000 अब आप after three digit decimal use करें तो देखो decimal आएगा यहां पर 3 और 4 के बीच में आप note करने is equal 3,470 kg part third है 4 kg and 8 gram students देखो यह तो kg है 8 gram को आप करेंगे 8 by 1000 kg इस तैसे यह हो गया 4.008 kg question 5 write the following decimals numbers in the expanded form students यहां पर आपको कुछ decimal numbers दिये गए है आपने इनको expanded form में करना है देखो first है 20 point 0,3 देखो यह 20 है तो यह 2 into 10 हो गया plus 0 into 1 हो गया अब यह decimals के बाद के हैं न तो first digit by 10 हो जाएगा second digit by 100 हो जाएगा और third digit by 1000 हो जाएगा इस तरह से यह हो गया 0 by 10 plus 3 by 100 part second यह है 2 point 0,3 तो देखो यह 2 है तो 2 into 1 यह 0 by 10 और यह 3 by 100 तो यह 2 है तो 2 into 100 प्लस 0 into 10 प्लस 0 into 1 प्लस 0 by 10 प्लस 3 by 100 part 4 यह है 2 point 0 3 by 4 तो देखो यह 2 into 1 हो गया प्लस 0 by 10 प्लस 3 by 100 प्लस 4 by 1000 question 6 यह है write the place value of 2 in the following decimal numbers students यहां पर आपको कुछ decimal number दिये गए है आपने इनकी place value find कानी है देखो part 1 है यह 2.56 तो यह देखो 2 की place value 1 सही है न यहां note कर दो once अब यह 21 है तो यह 2 tens है न यहां note कर दो tens अब इसकी बारी है देखो आपने अभी question 5 किया है उसके according यह 2 by 10 आएगा by 10 में ती एचेस 10 है न तो 10 जो हो जाएगा यहां note कर दे 10 जो हो यह question 5 के according 2 by 100 होगा तो आप इसे note कर देंगे 100 से और यह question 5 के according 2 by 1000 होगा तो इसकी place value हो गई thousands से the next band from A to place B and from there to place C A is 7.5 km from B and B is 12.7 km from C are you band from A to place D and from there to place C D is 9.3 km from A and c is 11.8 km from d who travel more and by how much students देखो यह आपको figure के थू explain करते हैं यह point a है यह b, c and d a, b का distance 7.5 km है b, c का distance 12.7 है a, d, 9.3 and c, d, 11.8 km जो दिने से पहले a से b तक जाता है miss 7.5 इसके बाद b से c तक जाता है miss 12.7 और अयूब a से d तक जाता है miss 9.3 और d से c तक जाता है miss 11.8 यह both person point c पर ही जाते हैं but अपने different different way से आपने find करना है who travel more distance and how much किस ने ज़्यादा travel किया और कितना ज़्यादा किया यहां note करें distance traveled by dines देखो dines ने जो travel किया वो यह a b plus b c यह value यूज करें यह हो गया 7.5 plus 12.7 अब आप इन्हें add करें देखो decimal add करने में decimal के नीचे decimal आना चाहिए miss 5 के नीचे 7 decimal के नीचे decimal 7 के नीचे 2 and 1 अब आप इन्हें रफ़ प्रपली add करेंगे तो यह हो जाएगा 20.2 km यहां note करें यह ने जोड़ देखो यह a d plus c d a d distance कितना है 9.3 और c d कितना है 11.8 तो यहां note करें 9.3 plus 11.8 same way में आप इन्हें add करेंगे तो यह होगे 21.1 km यहां note कर दें आयूब ट्रेबल 21.1 km दिने इसने तो 20.2 दिस्टेंस किया और इसने 21.1 तो more distance तो आयूब ने ही किया ना यहां note करें आयूब ट्रेबल more distance by 21.1 minus 20.2 अब आप इन्हें प्रपरली अपने तरीके से subtract कर लेंगे तो इनका आंसर होगा 0.9 km यहां note करें आयूब ट्रेबल 0.9 km more than दिनेस Question 8 Siam bought 5 kg 300 gram apple and 3 kg 250 gram mangoes Salah bought 4 kg 800 gram orange and 4 kg 150 gram bananas who bought more fruits Students यहां आप से बूला गया है कि Siam ने 5 kg 300 gram apples purchase किये और 3 kg 250 gram mangoes और Salah ने 4 kg 800 gram orange and 4 kg 150 gram bananas आपने बताना है कि इसने ज्यादा fruits purchase किये तो सबसे पहले हम नोट करें fruits bought by Siam देखो Siam ने कितने किये यह 5 kg 300 gram plus 3 kg 250 gram देखो यह 300 plus 250 यह 550 हो गया और यह 5 plus 3 8 इस तैसे उसने 8 kg and 550 gram fruits purchase किये अब Salah का find करते हैं यहां नोट कर दें fruits bought by Salah is equal 4 kg 800 gram and 4 kg 150 gram अब आप इने एड करें देखो यह 800 plus 150 950 हो गया और 4 और 4 और 4 इस तैसे उसने 8 kg 950 gram 950 gram fruits purchase किये अब आपने बताना है who bought more fruits किस ने ज़्यादा purchase किये देखो यह 8 kg 950 gram more है यहां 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 नोट कर दें यहां आप से बोला जा रहा है कि 28 km कितना लेस है 42.6 km से यहां नोट करें the defense of 42.6 km and 28 km अब आप इने subtract करें यहां नोट करें 42.6 minus 28.0 अब आप subtract करें देखो यह 6 में ज़्यादा और यह 12 में से 8 subtract करेंगे तो 4 हो गया यह 3 हुआ 3 में से 2 subtract करेंगे तो 1 हो गया इस ऐसे हो गया 14.6 km